दोस्तों, अक्सर हम दूसरों को देखकर सोचते हैं कि वो इतना खुश क्यों है और हम इतने परेशान क्यों, लेकिन हमारा ध्यान अपनी गलत आदतों पर नहीं जाता है। आदतें वे क्रियाएं हैं जो हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं। वे हमारी पहचान का हिस्सा हैं। हम शायद ही उन्हें कभी नोटिस करते हैं, लेकिन वे हमेशा हमारे तौर तरीकों में मौजूद होती हैं और हमारे चरित्र के निर्माण में योगदान करती हैं। आदतें मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं। ये अच्छी और बुरी आदतें हैं। अच्छी आदतें हमें सकारात्मक चरित्र बनाने में मदद करती हैं, जबकि बुरी आदतें हमें धीरे-धीरे नष्ट कर देती हैं। दोस्तों, हमारी कुछ आदतें न केवल हमारी तरक्की रोकती हैं, बल्कि ये आदतें हमें अमीर बनने से भी रोकती हैं। वे हमारी उपलब्धि की राह में हमेशा मौजूद बाधाएं हैं। इन्हें यदि छोड़ दिया जाए तो हम खुद को बेहतर बना सकते हैं और जीवन में मनचाही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं, यदि आप सफल बनना चाहते हैं तो इन बुरी आदतों को आज ही छोड़ें। दोस्तों, आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी आपका साथ कभी न छोड़े तो इस वीडियो में बताई गई बातें जरूर ध्यान में रखें। आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल्ल आइकॉन को जरूर दबाएं। दोस्तों, अगर आप चाहते हो माता लक्ष्मी आपके सभी बिगड़े कार्य को पूरा करे तो कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखें। यदि आप अपनी जिंदगी में सफल होना चाहते हैं तो आलसीपन त्याग दें। यह आपका सबसे बड़ा दुश्मन हो सकता है। जरा सोचिए, आपकी एक बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग है जिसमें आप अपने लेजी बिहेवियर के कारण लेट हो जाते हैं। इससे न सिर्फ आप एक अच्छा अवसर गंवा देंगे, बल्कि कोई आप पर समय पर आने के लिए भरोसा नहीं करेगा। इसलिए आने वाले साल में यदि आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो जीवन में आलसीपन त्याग दें। दोस्तों, यदि आपकी आदत घर पर या बाहर थूकने की है तो इस आदत को तुरंत बदलना जरूरी है। ये आदत न केवल आपका मान सम्मान छीन लेगी, बल्कि आपकी अमीरी के भी मार्ग में आएगी। कुछ लोगों की आदत होती है कि वे हर वक्त अपने नाखून चबाते रहते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को बता दें कि ये आदत आपका सूर्य कमजोर कर सकती है। दोस्तों, कुछ लोग चलते वक्त पैर घसीटते हैं, लेकिन बता दें कि ये आदत भी आपको गरीबी में ला सकती है। दाम्पत्य जीवन में संकट से बचने के लिए इस आदत को तुरंत बदलना जरूरी है। आपको अपने आसपास ऐसे लोग आसानी से मिल जाएंगे जो आपकी पीठ पीछे आलोचना करते रहते हैं।
यह आपके पड़ोसी या रिश्तेदार कोई भी हो सकते हैं। अक्सर हम कोई काम करने से पहले अगर यह सोच लेते हैं कि लोग क्या कहेंगे, यदि हम असफल हो गए तो आप उस कार्य को मन से कर नहीं पाते। इसलिए दूसरों की निंदा से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप अच्छा करते हैं तब भी ऐसे लोग उसमें बुराई ढूंढ लेते हैं। इसलिए आपको अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और लोगों की परवाह नहीं करनी चाहिए। जब आप में आत्मविश्वास की कमी होती है तो आप खुद में दोष ज्यादा ढूंढते हैं, जबकि यह सही नहीं है। हर एक सफल आदमी ने कभी न कभी असफलता देखी है, इसलिए आप हर असफलता के लिए खुद को दोषी ठहराना बंद कर दें। इसके बजाय अपनी कमियों को सुधारने पर ध्यान केंद्रित करें। दोस्तों, यदि हर काम को करने से पहले आपके मन में नकारात्मक विचार आने लगते हैं तो यह एक बुरी आदत है। आप ऐसा न समझें कि जिंदगी में सारे दुख आपके ऊपर ही हैं, बल्कि यह समझें कि हर दूसरा व्यक्ति इससे पीड़ित है। इसलिए कार्य को शुरू करने से पहले मन में नकारात्मक विचार न लाएं और मुसीबतों का हंसकर सामना करें। एक बहुत बड़ा खजाना या एक लॉटरी जो आपको अचानक धनवान बनाने वाला है। यदि आप ऐसे लोगों में शामिल हैं जो अपने भाग्य के चमकने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो आप बस प्रतीक्षा ही करते रह जाएंगे। ऐसी गलत सोच आपको अमीर बनने से दूर रखती है। दोस्तों, करोड़पति बनने का ख्वाब इस दुनिया में कौन नहीं देखता, लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि ऐसे कितने लोग हैं जो अपने ख्वाब को हकीकत में बदल पाते हैं। कौन बनेगा करोड़पति जैसे बहुत सारे रियलिटी शोज हैं जो आपको पल भर में करोड़पति बना सकते हैं, लेकिन आप उनका सदुपयोग नहीं कर पाए तो वे पैसे भी किसी काम के नहीं रहते। अगर आप अपने जीवन में बहुत पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको बहुत अनुशासन, कड़ी मेहनत और नियोजन की आवश्यकता होगी। आप ऐसा करने में सफल हो जाते हैं तो निश्चित ही आप निर्धारित समय में करोड़पति बन जाएंगे। दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Thanks for watching.